नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप लोगों ने वीडियो के थंबनेल में देखा कि आज हम बात करने वाले हैं कि फसल संरक्षण, धान का फसल संरक्षण के बारे में। तो मैं आप लोगों को दोनों विधि बताऊंगा कि जैविक विधि क्या है और रासायनिक विधि क्या है, क्योंकि जैविक विधि में आपको खुद से घर पे आप ट्रीटमेंट कर सकते हैं और रासायनिक विधि में आपको केमिकल दुकान से जो है खरीदना पड़ सकता है। तो चलिए हम बात करते हैं सबसे पहले, जैसे कि आप लेफ्ट साइड में देख रहे हैं कि फफूंद जनित रोग, यह जो है हमको काफ़ी ज़्यादा जिस समय जो धान का कटनी होता है उससे कुछ दिन पहले आपको ये फील्ड में देखने को मिलता है। ये पीला पीला जो है आपको फफूंद ये बाली पे आ जाता है। उसके लिए आपको क्या करना है कि बीज उपचार अगर जैविक विधि से करते हैं तो ट्राइकोडर्मा 6 से 10 ग्राम प्रति किलो बीज के साथ या खट्टा मट्ठा या छाछ 1 लीटर 20 लीटर पानी में या लहसुन दवा 10 मिलीलीटर पानी में मिला के आपको छिड़काव करना है। रासायनिक विधि से आप क्या करेंगे, इसका बीज उपचार करते हैं एंट्राकॉल 2 ग्राम पर केजी बीज तथा एंट्राकॉल का हर 15 दिनों में आपको छिड़काव करना चाहिए। मात्रा जो होगा इसका 2 ग्राम पर लीटर पानी, 2 ग्राम पर लीटर पानी में मिलाकर आपको 15 दिनों के अंतराल पर छिड़काव करना चाहिए। इससे कि आपको फफूंदीजनक रोगों से जो है मुक्ति मिल जाती है। दूसरा फफूंदीजनक रोग है, इसके लिए जैविक विधि सेम है जो कि आप देख सकते हैं या इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या वीडियो पॉज करके आप देख सकते हैं। रासायनिक विधि में इसमें है क्या, एंट्राकॉल 3 ग्राम पर लीटर पानी में उसके जड़ के पास मिट्टी में आपको छिड़काव करना है। और तीसरा जो आप देख रहे हैं कीट का प्रकोप, यह कीट क्या करता है कि हमारे जड़ को जो है काट के खा जाता है या इसके पत्ती को रस चूसते रहता है, जिससे कि ये काफ़ी ज़्यादा हमारे फसल को बर्बाद करता है। इसके लिए आपको क्या करना है, जैविक विधि में गौमूत्र 100 एम एल पर लीटर पानी के साथ या अग्निअस्त्र या ब्रह्मास्त्र 20 एम एल पर लीटर पानी के साथ पौधों पर छिड़काव करना है। अगर आप जैविक विधि से ये खाद बनाने का प्रक्रिया जानना चाहते हैं कि अग्निअस्त्र और ब्रह्मास्त्र क्या होता है तो हमारे प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। रासायनिक विधि में आपको क्या करना है कि थाई मेथी ओजाम, थाई मेथी ओजाम जिसको कि हम एक तारा के नाम से जाना जान, जानते हैं, थाई मेथी ओजाम को एक तारा के नाम से जानते हैं, जो कि 1 ग्राम पर 3 लीटर पानी या फेम 1 एम एल पर लीटर पानी के साथ पौधों पर आपको छिड़काव करना है। इससे कि सभी इंसेक्ट और कीड़ा मर जाता है और आपको कीड़ा नहीं लगेगा। Thank you. अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।